थॉर लव एंड थंडर में टाइका वाइटिटी ने मजाक क्या किया, सब थॉर को हल्के में लेने लगे, जबकि किसी को कोई आइडिया नहीं कि फ्यूचर में थॉर कितना ज्यादा ओपी हो सकता है। ओपी नहीं मालूम, ओपी मतलब ओवर पावर्ड। अब देखो गाइस, ये बात हमको भी पता है एंड आपको भी पता है कि थॉर ही इकलौता ऐसा कैरेक्टर है एमसीयू में जो अपने कॉमिक वर्जन के सबसे नजदीक है, वरना बाकी कैरेक्टर्स का या तो वो लोग मजाक बना दे रहे हैं जैसे कि हल्क, या फिर वांडा के जैसे साइड कर दे रहे हैं। मैं खुश हूं कि थॉर एक फादर फिगर बन के इटर्निटी से जन्मे एक बच्ची की रक्षा करते हुए अभी तक तो जिंदा सही सलामत दिख रहा है, जिसके बाद की कहानी क्या हो सकती है उसके ऊपर मैंने एक पहले की ही वीडियो में बात किया हुआ है, जिसमें ओल्ड किंग थॉर की कहानी को अगर दिखा दिया जाए तो मालिक मजा ही आ जाए। बट थॉर is Thor, उसकी खुद की कहानियां हैं जिसको एमसीयू में दिखाया जा सकता है, प्लस कुछ ऐसी कहानियां जिसको मॉडिफाई करके दिखाया जा सकता है, जैसे कि civil war 2, fear itself, war of the realms वगैरह वगैरह। सिविल वॉर 2 सुनते ही आपके दिमाग में कॉमिक में जो सिविल वॉर 2 हुआ था वो याद आ ही गया होगा, जिसमें Iron Man versus Captain Marvel की कहानी हमें दिखाई गई थी। बट क्योंकि marvel के अंदर आयरन मैन नहीं है तो थॉर उसकी जगह ले सकता है, जिसके बाद हमें थॉर सिविल वॉर 2 देखने को मिले। अब भले ही हमने Thor versus Captain Marvel देखा हुआ है एमसीयू में, जो कि what if के एक एपिसोड में कवर हुआ था, बट वो थॉर बिगड़ा हुआ नवाबजादा था, प्लस लड़ाई तो फ्रिया ने आकर वहां पे रोक दी थी। बट जस्ट इमेजिन कि लाइव एक्शन में दोनों के बीच में लड़ाई हमें दिखाया जाए और वो लड़ाई तब ही खत्म हो जब उनमें से एक उठने लायक कंडीशन में ना बचे, जो कि ऑब्वियसली captain marvel होगी, क्योंकि थॉर की मूवी में थॉर को ही हरवा देंगे ऐसा तो होने से रहा। मे बी एंड गेम का ये सीन उसी चीज को फोरशैडो कर रहा था कि आगे जाकर हमें Thor versus Captain Marvel MCU के अंदर दिखाया जाएगा। अब ऐसा तो नहीं है कि एमसीयू के अंदर थॉर किसी सुबह उठेगा एंड सोचेगा कि चलो captain marvel से लड़ लेते हैं क्योंकि फैंस को अच्छा लगेगा। ऑब्वियसली marvel वाले हमें थॉर एंड captain marvel के बीच में किसी तरह का तनाव को पहले दिखाएंगे, जिसके बाद से ही Thor vs Captain Marvel होगा। मेरे पास तीन थ्योरीज हैं जिनके जरिए ये प्ले आउट हो सकता है, बट उस पर आने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा इन्फिनिटी वॉर का ये सीन जहां वो डाइंग स्टार के फुल पावर को सह रहा था, जिससे उसकी ड्यूरेबिलिटी का अंदाजा होता है। बट यहां पर आप ध्यान दीजिएगा कि ना सिर्फ उसका सूट बल्कि उसकी दाढ़ी एंड सर के बाल भी नहीं जले थे। अब थॉर तो गॉड है तो वो अपने बालों के लिए गॉड लेवल की केयरिंग करता होगा, लेकिन हम तो ह्यूमंस है, इसीलिए हमें अपने बालों का ख्याल रखने की जरूरत पड़ती है, जिसके लिए मैन मैटर्स लाया है हेयर गमीज, जो कि विटामिन सप्लीमेंट्स है यमी गमीज के फॉर्म में। इसमें बायोटीन, जिंक एंड मल्टीविटामिन है, जिसे डेली सिर्फ एक गमी खाना है 2 से 3 महीने तक for best result. And best result में आते हैं बालों का स्ट्रॉन्गर एंड थिकर होना, जिसके वजह से आपके बाल भी थिन नहीं होंगे, जो कि आगे जाकर हेयर ब्रेकेज के टेंशन को भी खत्म कर देगा।
इतना बड़ा दावा ऐसे ही नहीं किया जा रहा, एज हर गमी में 20x जितना बायोटिन, आधा कप कैरेट्स जितना विटामिन ए, आधा कप ऑरेंज जितना विटामिन सी, 20 आलमंड्स जितना विटामिन ई और 20 कैशूज जितना जिंक है। Hair gummy zero side effects के साथ आता है, जो कि ना सिर्फ शुगर फ्री बल्कि 100% वीगन एंड जेलेटिन फ्री है। इसके अलावा एक हेयर गमी आपके डेली डाइट के काफी काम आएगा, एज ये ना सिर्फ हेयर लॉस को रोकने में हेल्प करेगा बल्कि न्यूट्रिशनल गैप्स को भी कवर कर देगा। अभी से ही अपने बालों का ख्याल रखें ताकि बाद में ज्यादा देर ना हो जाए। मैन मैटर्स इंडिया का इकलौता होलिस्टिक वेलनेस प्लेटफॉर्म है, जहां आपको डिजिटल क्लिनिक फॉर मेन मिलता है, जो कि आपको free and confidential online consults offer करता है सर्टिफाइड डॉक्टर्स द्वारा। मैन मैटर्स में आपको hair, weight, skin, sexual wellbeing, hygiene and sleep category में भी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, इसलिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक में जाकर ऑर्डर करें by using a special discount. अब बात करते हैं थॉर सिविल वॉर 2 की कहानी के बारे में, जिसमें हमें captain marvel वर्सेस थॉर देखने को मिलेगा और वो उन दोनों की लड़ाई के बीच का कारण क्या-क्या हो सकता है उसको एक एक करके जानते हैं, जिसमें से सबसे पहला कारण बन सकती है ये बच्ची जिसका नाम लव है। ऐसा इसलिए क्योंकि आपको याद होगा कि सिविल वॉर 2 जो टोनी एंड कैरोल के बीच में हुई थी उसका कारण भी एक बच्चा था जिसका नाम यूलिसिस था। I know वो बच्चा थोड़ा सा बड़ा था, जिसके वजह से marvel के सुपर हीरोज दो गुट में बढ़ चुके थे, जिसका कोई रिजल्ट भी नहीं निकला था। एज इटर्निटी एंड फाइट में आकर बोलता है कि यूलिसिस बेटा, आपकी पावर्स के साथ आप इस मुकाम तक पहुंच गए हैं कि आप हम कॉस्मिक बीइंग्स के जैसा चिल कर सकते हैं, बाकी इन लोगों को इनके हाल पे छोड़ दें। लव जो कि इटर्निटी से जन्मी है वो भी समय के साथ पावरफुल बनते जाएगी एंड मे बी ऐसा सिनेरियो आएगा जहां वो यूलिसिस के जैसा ही कोई रोल निभाएगी। यहां मैं यूलिसिस के जैसा रोल इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर पूरा कॉमिक का ही प्लॉट पॉइंट्स उठा लेंगे तो कहानी प्रेडिक्टेबल हो जाएगी। अब इटर्निटी के साथ अगर मूवी के एंड में लव चली जाएगी तो इससे थॉर ने जो प्रॉमिस जिन एंड गौर को किया था वो टूटेगा भी नहीं। प्लस आने वाले समय में हमें थॉर की सोलो मूवीज देखने को मिलेंगी जिसमें मैनगॉग या सरपेंट जैसे विलन्स देखने को मिल सकते हैं, जिससे थॉर की एटलीस्ट 2 से 3 और सोलो मूवी गारंटी हो जाएगी। Iron Man and Captain America के जाने के बाद से सिर्फ थॉर ही ऐसा कैरेक्टर बचा है जिसका मैक्सिमम फैंडम है। ऊपर से एमसीयू एमसीयू होते जा रहा है, जिसके वजह से पुराने कैरेक्टर्स में से एक तो ऐसा कैरेक्टर चाहिए होगा जो कि पुरानी वाली बात को अभी भी मेंटेन रखे। एनीवेज अब बात करते हैं दूसरे पॉसिबिलिटी की जिससे captain marvel एंड थॉर में रिफ्ट आ सकता है, जो कि मेरे ख्याल से स्पेस सेक्टर के किसी इशू को लेकर होगा। थॉर लव एंड थंडर में जूस थॉर को बोलता है कि तुम क्या गॉड पुलिस हो, जो कि कॉमिक्स में थॉर आगे जाकर बनता भी है, जिसको ओमनीपोटेंट सिटी के इंटरडेटी जस्टिस अपॉइंट करती है।
अब फ्यूचर में जब थॉर लीगल स्पेस कॉप बनेगा तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि वो captain marvel के अगेंस्ट जाए, क्योंकि captain marvel फिलहाल वही काम कर रही है जो कि एक स्पेस कॉप को करना चाहिए। बट कैरोल के पास ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है, ज्यादा से ज्यादा उसको ह्यूमन से परमिशन मिला होगा स्पेस में पेट्रोलिंग करने का, या फिर क्री या फिर स्क्रल द्वारा। लेकिन यहाँ पे जो हमारा थॉर है उसको अपॉइंट किया गया है गॉड के काउंसिल द्वारा, तो कहीं ना कहीं अगर अथॉरिटी वाइज देखा जाए तो थॉर captain marvel से ऊपर स्टैंड करता है और इन दोनों के बीच में ही कहीं पे हमें एक क्लैश दिखा दिया जाए तो उसके बाद से सिविल वॉर 2 कराया जा सकता है एमसीयू के अंदर। अब बात करें आखिरी कारण की जिसके वजह से Thor vs Captain Marvel हो सकता है, तो वो है हल्क। एज ब्रूस हल्क के बॉडी में बहुत ही लंबे समय से काबू करके बैठा है, तो मे बी जब हल्क का पर्सोना बाहर आएगा तो वो तबाही मचाएगा, जिसके बाद से हल्क को खत्म करने का फरमान जारी होगा, जिसके अगेंस्ट में थॉर होगा क्योंकि वो हल्क का फ्रेंड है। लेकिन कैरोल डैनवर्स इसके अगेंस्ट रहेगी क्योंकि हल्क के वजह से काफी लोगों की जान गई होगी। और यहीं पे दो गो सुपर हीरोज के गुट बनेंगे, जहां पे कुछ लोग थॉर के साइड होंगे तो जहां पे कुछ सुपर हीरोज captain marvel के साइड होंगे। ऐसा सुनने में भी आया था कि she Hulk के बाद जो हल्क के प्रोजेक्ट सामने आएंगे उसमें हमें हल्क की कहानी दिखाई जाएगी जो कि वर्ल्ड वॉर हल्क या वर्ल्ड ब्रेकर हल्क से रिलेटेड होगी, जिसके बाद सिविल वॉर 2 होगा जिसमें captain marvel तो फिक्स होती, वहीं उसके ऑपोजिट में कौन होता इसके बारे में कुछ भी कहा नहीं गया था। लेकिन अगर आप मेरी थ्योरी की माने तो वहां पे थॉर फिट बैठता है। आपका क्या कहना है इस पर आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताइएगा। ऑब्वियसली मैं यहाँ पर ऊपर ऊपर से ही बता रहा हूं, ना कि इन डेप्थ जा रहा हूं कि कहानी क्या होगा, क्योंकि अगर मैं इन डेप्थ कहानी बता पाता तो marvel में काम कर रहा होता या फ्यूचर बताने वाला कोई बाबा बन गया होता। एनीवेज, फालतू जोक्स को साइड करते हुए आप बताओ गाइस कि आपको क्या लगता है कि थॉर सिविल वॉर 2 बनेगा या नहीं, एंड अगर बनेगा तो उसके प्लॉट पॉइंट्स क्या हो सकते हैं। मैंने जो तीन पॉसिबिलिटी बताए हैं उनमें से कुछ होंगे या फिर आपको कुछ और रीजन लगता है तो आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। क्या होगा जब थॉर हल्क के ऊपर म्योनिर को रख दे, ये जानने के लिए लेफ्ट साइड वाली वीडियो लिंक पर क्लिक करें, एंड कैसे कैप्टन अमेरिका ने इन्फिनिटी स्टोन्स को वापस किया ये जानने के लिए राइट साइड वाले वीडियो लिंक पर क्लिक करें। Thank you for watching this video, stay tuned.